क्या आप जानते हैं कि ऑस्ट्रवेट के अंदर क्या है और इसके कितने फाइदे है कबुत्रों को खेलने में तो चलो किप ओचिंग दो कुछ अन्य तो नमस्ते मैं गुछ विलकम बेक्ट तू माइ यूट्यूब चैनल एक्ष्टर करें चैनल को शेर करें चैनल के कमेंट गरें और चैनल को सब्सक्राइब करें और मिल आइकल बटन को दबाना ना भूले यह यह नहीं मेरी आप कुणसी भी वीडियो मिस्त ना कर सके तो चलो देखते हैं ऑस्ट्रवेट की बेनेफेट मैं ऑस्ट्रवेट की बात करता हूँ तो सबसे पहले मेरे सामने आए जाता है अगर यह हम कबूतर को खिलाते हैं तो कबूतर का युमिनिटी पावर ज्यादा बढ़ता है सबसे में बात है कि कबूतर का हजमा ठीक हो जाता है कबूतर की परों में मुलायमता आ जाती है कबूतर के अगर पर खीचे है तो इसकी वज़े से कबूतर की कलिया की प्रोपर धंग से वो निकल आएगे कबूतर ठीक तरी से एकदम बहतरे अपनी कलिया लेके आएगा और यह खिलाने से कबूतर की उड़ान भी बढ़ेगी आपको मैं बता सकता हूँ बताना चाहता हूँ कि यह आपको पाच एमेल आपके पाच लिटर के ड्रिंकर में डालना है बस तो इससे हनी कुछ भी नहीं है जो भी होगा आपकी कबूतरों पे बेनिफिट ही होगा है है कि इसमें कुँझ सभी राषाई केमिकल नहीं है यह कोबूतरों के साथ विमराल दे दो रहे दो नहीं लिफ पर नहीं करता विमराल इसके साथ नहीं दिया तो चलेगा क्योंकि विमरालilingual अंटि विटामिन गाय बेश के लिए बहुत ज़्यादा फैदेमंद रहेगा एक्चुली मिल्क प्रोड़क के लिए इसको यूज किया जाता है तो इसके साथ इसके साथ कुन साथ प्रोड़क नहीं देने का आप अगर देख रहे हैं तो यह बहुत सस्ता भी है मेरे खाल से इसका कॉस्ट और एटीएट रुपीज है है और इसमें अपको बोलता हूँ क्या क्या है इसमें नूट्रियंस है इसमें कैलिशय में फॉस्परद से वीटेमिन डी 3 है वीटेमिन वीट्वियल है काईबर हड्रेड है कि बस और इत्मी ही इसमें प्रोड़ पाये जाते हैं यह सबसे बहतर कब उत्रों के लिए आप इसको दे सकते हैं और यही प्रोड़ अपनी गुड़ में आते हैं कि गुड़ में इससे जड़ा प्रोड़ आते हैं अब देख आपको मैं बता रहा हूं कि अश्ट्रो वेप अगर देते तो भी अच्छा है और इस एट रुपेज का आता है इतना सा और अपना गुड़ आएगा कि अधा कि जोड़ आ आईगा और वह तो बहुत अच्छा कि कि किंचिव ही महिंगी दवाई दे रही है यह मारा दे ने नहीं його है वहाप आप कभुत्रों को क्या दे रहे है बहुत मैंग है जोंहीं मेना आपको बताया है इसलिए बताया कि इस फाराइधे है औरने अगर बाजरी खेलाते हैं वो गाय भेस को भी उतने फाइदे मंदे जितने अपने कभूत्रों को हैं तो अगर बाजरी खेलाते हैं और उनको अगर गुड का पानी पीलाते हैं तो बहुत अच्छा है पहले के जमाने में कबूत्रों को उड़ाने के लिए किसी के पास दवाई लाने के लिए पैसा नहीं था पैसा बहुत मुश्किल को उनको दिखाई देता था 30-20 रुपए में कबूतर मिलते थे 5 रुपए से कबूतर खरीदे बीच जा रहे थे और अभी के रेट देखो आस्मान को चूर रहे कबूत्रों के रहे और लोगों को लगता है और महेंगी से महेंगी कभूतर की उड़ान कब बढ़ेगी को कभूतर के अंदर उड़ने की शमता होगी तब उसकी दवाई खिलाने का मतलब है रहार कभूतो की बलड लाइनी ए गंटे के उड़ने वाल है उसको और अपने वर्सला का प्रूडक खिलाया तो कुछ फाइदा नहीं होने वाला वर्सला को प्रोड़क अगर उसका बुतर की ब्लड लाइन इच्छे होगी और उसको खिलाएगा तो उसका फाइदा होगा कि खिलाने से कबुतर नहीं उड़ता उसके ब्लड में उडने हो की समता होनी चाहिए इसलिए मैं बोलता हूँ सबसे मियन ब्लड लाइन है आप पहले अपको ब्लड लाइन बनाओ नहिसालिक जिसम के पास ब्लड लाइन है वह लाओ और उसको उड़ाओ तो चलो टॉपिक चेंज हो रहा है अपने आते अपने टॉपिक पे तो मैं बोलता हूँ अस्ट्रो वेट खिलाया तो भी अच्छा है इससे कबूत्रों के पर अच्छे निकलेंगे कलिया बैतरिन खिलेगे कबूत्रों की उडान भी बढ़ेगी कबूत्रों को हजमा ठीक तो इस तो पाओगे और कबूत्र को माइन भी फ्रेश होगा और यही सब चीजे अपने देशी गुड में मिल जाएगे आपको तो गुड खिलाना है या एक खिलाना है आप देख लो गुड के साथ फोड़ा शहर डालते हो तो बहुत बेतर है या फिर खली शहर पानी में देशी शहर हनी पो डाल दिया तो भी बेतर है तो चलो मेरे साथ ऐसे बने रहे हैं मेरे साथ बने रहने के आपको बहुत सारी जानकरी मिलेगी यह आई बटन में यहां पर जो वीडियो वी देखने जैसे उसमें भी बहुत जादा बेनेफिट मिलेगा आपको तो मेरे साथ ऐसे बने रहे, थैंक्स पर वाचिंग वीडियो